हेलो फ्रेंड्स, आशा है आप लोग सभी अच्छे होंगे। आज एक मैं नई रेसिपी लेके आई हूँ। ये है Pui saag और ये मीठा पेठा पका हुआ जो होता है। एक आलू और चार पांच अरबी और एक बैंगन। तो ये सबको काट लेंगे। उसके पहले कढ़ाई में तेल दी। तेल गरम हो गया तो उसी में मैंने पाँच फोड़न दे दिया, जिसमें सौंफ, मेथी, कलौंजी, जीरा, सरसों ये सारे रहते हैं। उसके बाद आलू और अरबी को छोटे-छोटे टुकड़े में काट के थोड़ा सा गर्म पानी में हल्का सा बॉईल किया है, तो वो करके फिर ये इसमें मैंने दे दी। और पेठा वो भी काट के रख दी, वो भी इसमें दे दी। अब सब एक साथ फ्राई हो जाए, हल्का फ्राई होगा, ज़्यादा नहीं। उसी के अंदर मैंने एक बड़ा प्याज कच्चा और जो हरा क्या बोलते हैं, हरी मिर्च और उस वो पेस्ट करके दे दी और अदरक लहसुन का पेस्ट। हरी मिर्च में थोड़ा सा पका हुआ भी आ, मिर्च था तो इसलिए थोड़ा सा लाल लाल देखने में हुआ है। आ, नमक, हल्दी ये सब देने के बाद सारे को एक साथ मिला लिया। मिलाने के बाद ये जो उसका जो डंठल था Pui का, उसको काट के मैंने इसमें डाल दी। अब ये भी इसका साथ थोड़ा सा फ्राई होंगे। फ्राई होने के बाद ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा मिलाने का, जैसे मसाला वसाला सारे कुछ इसके साथ मिल जाए। और मैंने बैंगन कट के रखी हूँ, वो बैंगन भी इसी में मैं दे दी। बैंगन पहले भी दे सकती थी लेकिन दिए नहीं, जैसे वो जल्दी जल्दी बहुत सारा पानी निकल आते हैं नरम होने का बाद, गल भी जाता है ये ज़्यादा, तो इसीलिए मैंने बाद में दिए। अब इसमें चीनी, धनिया, नमक और थोड़ा सा हल्दी ये भी दे दी। अब सारे को अच्छी तरह से मिलाना है। फिर ये जो Pui saag है उसको मैंने काट के रखी हूँ। ये आपका जगह पे आप जहाँ से देख रहे हो, आपका जगह पे इसको क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं है। हम लोग इसको तो Pui saag बोलते हैं। बहुत टेस्टी होता है खाने में। इसको मैंने बारीक छोटे-छोटे काट के इसमें दे के सारे को एक साथ मिला के धीमी आंच में इसको ढक के रख देंगे। सात आठ मिनट लगेगा। बहुत टेस्टी बनता है ये। इसमें पानी नहीं देंगे तो इसके लिए मैंने बीच में एक बार खोल के इसको हिला लिया था सारे सब्जी को, फिर से बाद में मैंने दे दी, क्योंकि इसमें पानी नहीं देगा तो नीचे लग भी सकते हैं, इसीलिए मैंने बीच में खोल के रख दी। ये तो मेरा सब्जी पूरा बन गया है, बहुत टेस्टी बना है। तो प्लीज़ ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।